नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी परीक्षा में गड़बड़ी के आरोप की जांच कराने में जुटा, दोषियों पर होगी कार्रवाई। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित नगरपालिका सेवा संवर्ग के नौ सौ इक्कीस पदों के लिए हो रही परीक्षा में छात्रों ने धांधली का आरोप लगाया है, जिसके बाद आयोग मामले की जांच करा रहा है। बता दें, नगरपालिका सेवा संवर्ग के नौ सौ इक्कीस पदों के लिए Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा आयोजित हो रहा संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा विवादों में आ गया है। रविवार को राज्य के तीन जिलों में अलग अलग केंद्रों पर हुई परीक्षा के दौरान प्रश्न पत्र का पैकेट सील नहीं होने का आरोप लगाते हुए परीक्षार्थियों ने इस परीक्षा में धांधली का आरोप लगाया था। परीक्षार्थियों के द्वारा गड़बड़ी की जताई गई आशंका के बाद Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने सोमवार को सफाई दी है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग का मानना है कि सील बंद कार्टून अथवा सील बंद प्रश्न पुस्तिका पैकेट का सेल क्षतिग्रस्त रहने अथवा खुला रहने की सूचना किसी भी परीक्षा केंद्र से आयोग को प्राप्त नहीं हुई है और न ही प्रश्न पत्र लीक होने की सूचना कहीं से मिली है। Jharkhand के आठ लाख लाभुकों को मिलेगा अबुआ आवास योजना का लाभ। Hemant सरकार ने Jharkhand के आठ लाख लाभुकों को अबुआ आवास योजना का लाभ देने की तैयारी पूरी कर ली है। ग्रामीण विकास विभाग एक पोर्टल भी तैयार कर चुका है। बता दें, इसे जैप आईटी के माध्यम से विकसित किया गया है। तीन साल में लगभग सोलह हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा खर्च कर राज्य सरकार अपनी निधि से जरूरतमंद लोगों को आवास उपलब्ध कराएगी। अबुआ आवास योजना के पात्र राज्य के वैसे सभी लोग होंगे जो कच्चे मकान में रह रहे हैं। योजना के लाभुकों के चयन की प्रक्रिया राज्य स्थापना दिवस 15 नवंबर से शुरू की जाएगी। वित्तीय वर्ष 2023-24 में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण में केंद्र सरकार ने नए आवासों की स्वीकृति नहीं दी है। इसको लेकर राज्य और केंद्र सरकार के बीच कई बार बात भी हुई। प्रधानमंत्री आवास योजना में राज्य सरकार की वित्तीय भागीदारी 40 प्रतिशत होती थी। इसके बाद राज्य सरकार ने अपने वित्तीय स्रोत से अबुआ आवास योजना के तहत 2023-24 में दो लाख परिवारों को आवास देने का फैसला किया है। Cm Hemant ने dumka को दी 543 करोड़ की सौगात, पुल का किया उद्घाटन। सूबे के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सोमवार को dumka के कुमड़ाबाद में मयूराक्षी नदी पर बनाए गए राज्य का सबसे बड़ा पुल का उद्घाटन किया। साथ ही 543 करोड़ रुपए की लागत से बनकर तैयार व बनने वाली 21 योजनाओं का शिलान्यास व उद्घाटन किया। इस दौरान Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि इससे आर्थिक विकास की गति तेज होगी। आर्थिक विकास में सुगम आवागमन सुविधा सबसे खास पहलू है। मुंबई, कोलकाता, उड़ीसा समेत देश के कई विकसित राज्य व शहरों का तेज विकास इसलिए हुआ है क्योंकि यह समुद्री तट के किनारे बसे हैं।
उन्होंने कहा है कि dumka के मयूराक्षी नदी पर एक सौ अंठानवे पॉइंट एक एक करोड़ रुपए की लागत से बनकर तैयार दो पॉइंट तीन चार किलोमीटर लंबा पुल के बनने से न सिर्फ पश्चिम बंगाल बल्कि Ranchi, जामताड़ा व नाला की दूरी कम हो जाएगी, बल्कि इससे आर्थिक व पर्यटन के क्षेत्र में विकास होगा। पावर बैंक फटने से युवक की मौत। किसी ने सोचा भी नहीं था कि पंद्रह दिन पहले खरीदा गया पावर बैंक युवक की जान ले लेगा और घर का चिराग हमेशा के लिए बुझ जाएगा। मोबाइल खरीदने के दो दिन बाद ही पावर बैंक ब्लास्ट हो गया, जिससे युवक जख्मी हो गया था। रविवार देर रात उसकी इलाज के दौरान मौत हो गई। ये घटना देवघर जिले के सारठ प्रखंड के बड़बाद पंचायत के मझलीबाद गांव की है। मझलीबाद गांव के पारा गौतम सिंह का इकलौता पुत्र उन्नीस वर्षीय रमन कुमार सिंह पटना में रहकर पढ़ाई कर रहा था। आवास घेराव करने पहुंचे मनरेगा कर्मियों से मंत्री आलमगीर ने की मुलाकात। मंत्री आलमगीर आलम के आवास का घेराव करने पहुंचे मनरेगा कर्मियों से मंत्री ने मुलाकात की है और उनकी मांगों के बारे में जानकारी ली। साथ ही उन्होंने उनकी मांगों को लेकर आश्वासन भी दिया है। मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि जल्द ही Jharkhand राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ के प्रतिनिधियों और मनरेगा आयुक्त के साथ बैठक की जाएगी। आलमगीर आलम ने कहा है कि सरकार दो राज्यों राजस्थान और हिमाचल प्रदेश में मनरेगा मजदूरों को मिल रही सुविधाओं की भी जानकारी लेगी। उन्होंने कहा है कि मनरेगा मजदूरों को भी जल्द ही सामाजिक सुरक्षा योजना से जोड़ा जाएगा। Women's Asian hockey champions trophy, Bharat व जापान की विजयी हैट्रिक। भारत और जापान की महिला हॉकी टीम ने Ranchi के मरांगोम के Jaipal Singh Munda AstroTurf hockey stadium में जारी Jharkhand women's Asian hockey champions trophy 2023 में सोमवार को अपनी लगातार तीसरी जीत दर्ज कर ली है। भारत ने चीन को दो एक से जबकि जापान ने थाईलैंड को चार जीरो से शिकस्त दी है। वहीं एक अन्य मुकाबले में मलेशिया ने कोरिया को एक एक से ड्रा पर रोक दिया। बता दें, वर्ल्ड नंबर सात भारत टीम ने एशियाई खेलों 2023 की स्वर्ण पदक विजेता चीन के खिलाफ आक्रामक शुरुआत की और पहले क्वार्टर के अंदर ही अपना खाता खोल दिया। Cm Hemant का आज पलामू दौरा, पाँच हजार युवाओं को देंगे नियुक्ति पत्र। सूबे के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार को पलामू के पाँच हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। इस दौरान वो आयोजन स्थल से सभा को संबोधित करेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के पलामू दौरे को लेकर प्रशासन अलर्ट मोड में है। सीएम पलामू में प्रमंडल स्तरीय रोजगार मेला सह ऑफर लेटर वितरण समारोह में भाग लेंगे। इस दौरान युवाओं के बीच ऑफर लेटर का वितरण करेंगे। इसकी तैयारी को लेकर पलामू को उपायुक्त की देखरेख में कई उप समितियों का गठन किया गया है। Cm Hemant सोरेन के कार्यक्रम को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम भी किए गए हैं। इसके लिए तीन हजार पुलिस के जवान भी लगाए गए। विशेष सुरक्षा को लेकर Ranchi से एक्सपर्ट की टीम पलामू पहुंच चुकी है। वहीं बम निरोधक दस्ता, डॉग स्क्वाड आदि भी सक्रिय रहेंगे।
बाबा नगरी देवघर में सबसे पहले दिखेगा करवा चौथ का चांद। करवा चौथ सुहागिन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होता है। करवा चौथ का व्रत रखकर सुहागिनें अपने पति की लंबी आयु की कामना करती हैं। कहते हैं कि भगवान शिव के लिए सबसे पहले पार्वती ने यह व्रत रखा था। मान्यता यह भी है कि द्रौपदी ने अपने पांच पतियों की सुरक्षा के लिए करवा चौथ का व्रत रखा था। वहीं इस व्रत में चांद के निकलने का बहुत महत्व है। चांद निकलने पर ही सुहागिन अपना व्रत तोड़ती है। बता दें, Jharkhand में भी बड़े पैमाने पर करवा चौथ का व्रत महिलाएं रखती है। ऐसे में उनके लिए जानना जरूरी है कि करवा चौथ के दिन चांद कब निकलेगा। चांद कब निकलेगा यह बताने से पहले आपको बता दें कि इस बार करवा चौथ के व्रत की तिथि को लेकर भी स्थिति स्पष्ट नहीं है। कुछ का कहना है कि 31 अक्टूबर को करवा चौथ का व्रत रखा जाए तो कुछ का मानना है कि 1 नवंबर को यह व्रत करना चाहिए। शिक्षकों का सरकार को 15 नवंबर तक का अल्टीमेटम। Jharkhand में पद रिक्त होने की स्थिति से प्रोन्नति देने के न्यायालय के आदेश के खिलाफ आदेश निकाले जाने के विरोध में प्राथमिक शिक्षकों ने आंदोलन की चेतावनी दी है। अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव से उस आदेश को वापस लेने की मांग की है। साथ ही सरप्लस शिक्षकों के स्थानांतरण को लेकर जिलों में तैयार त्रुटिपूर्ण सूची में सुधार करने का अनुरोध किया। संघ ने चेतावनी भी दी है कि यदि 15 नवंबर तक इन समस्याओं का समाधान नहीं हुआ तो प्राथमिक शिक्षक सीएम आवास का घेराव करने को मजबूर होंगे। संघ ने इसे लेकर मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव, मुख्य सचिव तथा शिक्षा सचिव के नाम ज्ञापन दिया है। लोहरदगा से दो वाहन चोर गिरफ्तार। लोहरदगा की सदर थाना पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने मोटरसाइकिल चोर गिरोह का खुलासा किया है। साथ ही चोरी की नौ मोटरसाइकिल के साथ दो चोरों को भी गिरफ्तार कर लिया है। लोहरदगा के जुरिया और Ranchi के फुसरा टांड से आरोपितों की गिरफ्तारी हुई है। सदर थाना पुलिस ने लोहरदगा से पाँच और Ranchi से चार चोरी की मोटरसाइकिल बरामद किया है। गिरफ्तार आरोपियों में लोहरदगा के सदर थाना क्षेत्र के जुरिया गांव निवासी हानिफ अंसारी का बेटा किताबुल अंसारी और Ranchi जिले के मांडर थाना क्षेत्र के फुसरा टांड निवासी सनीफ अंसारी का बेटा इरफान अंसारी शामिल है। जेएमएम नेता के 24 ठिकानों पर आईटी का छापा। आयकर विभाग पटना, Ranchi व कोलकाता की टीम ने पूर्व मेयर राजनारायण खवाड़े उर्फ बबलू खवाड़े, झामुमो नेता नंद किशोर दास, देवघर के जमीन कारोबारी ब्रिजेश राय, गोड्डा के ठेकेदार मुकेश बजाज, कोलकाता के बालानंद आश्रम रियल एस्टेट कारोबारी संजय मालवीय से जुड़े दो दर्जन से अधिक ठिकानों पर सोमवार को एक साथ छापेमारी की है। ये ठिकाने देवघर, गोड्डा, कोलकाता, धनबाद व पटना में हैं। देर रात तक छापेमारी जारी रही। सूचना है कि इस छापेमारी में करीब डेढ़ करोड़ रुपए नकदी, भारी मात्रा में जेवरात व जमीन में निवेश से संबंधित दस्तावेज की बरामदगी हुई है।
प्रधानमंत्री के Jharkhand दौरे पर कांग्रेस का तंज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 नवंबर को Jharkhand दौरे पर आ रहे हैं। अपने दौरे के दौरान प्रधानमंत्री भगवान बिरसा मुंडा के जन्मस्थली खूंटी के उलिहातू जाएंगे। पीएम मोदी के संभावित कार्यक्रम को लेकर राज्य में सियासी बयानबाजी का दौर शुरू हो गया है। Jharkhand कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कांग्रेस भवन में मीडिया से बात करते हुए कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विदेश दौरा बंद कर देश का दौरा करना शुरू कर दिया है। पीएम मोदी को इस बात का एहसास हो गया है कि पहले पांच राज्यों में और फिर लोकसभा के चुनाव होने हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की 15 नवंबर को संभावित Jharkhand यात्रा को राजनीतिक यात्रा बताते हुए राजेश ठाकुर ने कहा है कि चुनाव नजदीक है, इसलिए पीएम मोदी धरती आबा बिरसा मुंडा और बाबा कार्तिक उरांव को भी याद करेंगे। Ranchi में मुड़मा मेला को लेकर प्रशासन अलर्ट। Jharkhand के ऐतिहासिक मुड़मा मेला का आगाज 30 अक्टूबर सोमवार से शुरू हो गया है। दो दिवसीय मेले की तैयारियां पूरी हो चुकी है। मेला में सुरक्षा व्यवस्था पर Ranchi के ग्रामीण एसपी मनीष टोपो की भी नजर है। एसपी लगातार पुलिस पदाधिकारियों के संपर्क में है और दिशा निर्देश भी दे रहे हैं। बता दें, मेला में झूले समेत खेल तमाशा, मौत का कुआं, सर्कस, जादू और अन्य मनोरंजन की व्यवस्था की गई है। पारंपरिक वाद्य यंत्र, कृषि उपकरण, अस्त्र शस्त्र, श्रृंगार प्रसाधन, खेल खिलौने के सैकड़ों स्टॉल भी सज चुके हैं। सोमवार को सरना धर्म गुरु बंधन तिगा की अगुवाई में 40 पड़ा के पाहन पुजार और धार्मिक अगुआ जतरा स्थल पर शक्ति खूंटा की पूजा अर्चना के साथ मेला का उद्घाटन किया गया। बिसरा स्टेशन पर रेल रोको आंदोलन शुरू। Jharkhand बिहार की सीमा पर अवस्थित बिसरा रेलवे स्टेशन पर सोमवार को सैकड़ों की संख्या में स्थानीय लोगों ने एक साथ आकर रेल रोको आंदोलन शुरू कर दिया। सुबह छह बजे से इस अनिश्चितकालीन आंदोलन की शुरुआत की गई है, जिसके बाद ट्रेनों का परिचालन हावड़ा मुंबई रेल मार्ग पर प्रभावित हो गया। आधा दर्जन एक्सप्रेस ट्रेनों के दोबारा से बिसरा रेलवे स्टेशन में ठहराव की मांग को लेकर यह आंदोलन किया जा रहा है। इस आंदोलन में बिसरा के सभी राजनीतिक दलों के नेता शामिल हैं। पूर्व विधायक जॉर्ज तिर्की, पूर्व विधायक हालू मुंडारी, बीजद के प्रदीप राउत राय, बिसरा सरपंच सूरज नायक भी शामिल हैं। Jharkhand में अपराधियों नक्सलियों की खंगाली जाएगी संपत्ति। सीआईडी टीम अब अपराधियों और नक्सलियों की संपत्ति के बारे में पता लगाएगी। संगठित अपराध को अंजाम देने वालों का ब्यौरा भी जुटाया जा रहा है। पलामू, रामगढ़, गढ़वा, हजारीबाग, लातेहार, चतरा, धनबाद, जमशेदपुर और देवघर समेत कई जिले संगठित अपराध के मुख्य केंद्र हैं। इसलिए जिलों की सीआईडी टीम अपराधियों का ब्यौरा निकालने में जुट गई है। अपराधियों की पूरी संपत्ति की जानकारी ली जाएगी, जिसके लिए पैन और आधार कार्ड के नंबर की गहनता से जांच की जाएगी। अपराधी व नक्सली जिस मोबाइल नंबर का प्रयोग कर रहे हैं, उस पर भी पैनी नज़र है।
जैक बोर्ड नवंबर में लॉन्च करेगा DigiLocker. Jharkhand academy council JAC ने डीजी लॉकर तैयार कर लिया है। नवंबर से इसे छात्र छात्राओं के लिए ऑनलाइन कर दिया जाएगा। इसमें 2023 तक की परीक्षा के मार्कशीट और सर्टिफिकेट अपलोड कर दिए गए हैं। छात्र छात्रा मूल प्रमाण पत्र व अंक पत्र गुम होने पर डुप्लीकेट सर्टिफिकेट और मार्कशीट निकाल सकेंगे। इसमें एक बोर्ड से दूसरे बोर्ड जाने वाले विद्यार्थी का माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी अपलोड कर दिया गया है। जैक की ओर से इसकी औपचारिक घोषणा होगी। वहीं जैक ने ऑनलाइन वेरिफिकेशन सिस्टम भी डेवलप किया है। जैक के स्थापना दिवस पर इसकी घोषणा की गई थी। इसे पब्लिक डोमेन पर रखा जाएगा। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में Jharkhand ने जीते दो और पदक। गोवा में चल रहे सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में सोमवार को Jharkhand दल को दो पदक मिले हैं। राणा प्रताप सिंह ने 200 मीटर ब्रेथ स्ट्रोक में रजत पदक और सपना को 100 मीटर्स में कांस्य पदक जीता है। Jharkhand के एथलेटिक्स, महिला हॉकी, तैराकी, रोल बॉल, तीरंदाजी के खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन किया है। इस उपलब्धि पर Cm Hemant सोरेन, खेल मंत्री हफीजुल हसन, खेल सचिव मनोज कुमार, खेल निदेशक सुशांत गौरव समेत Jharkhand ओलंपिक संघ के पदाधिकारी ने बधाई दी है। Ranchi की स्वच्छता से लोग खुश। राजधानी Ranchi में women's Asian champions trophy tournament का आयोजन किया जा रहा है। इस मैच को देखने के लिए देश भर से लोग Ranchi पहुँच रहे हैं। टूर्नामेंट को देखते हुए जिला प्रशासन और नगर निगम की ओर से साफ सफाई की भी विशेष व्यवस्था की जा रही है। नगर निगम की ओर से मोराबादी मैदान के आसपास दुकान लगने वाले सभी दुकानदारों को दुकान लगाते समय नगर निगम द्वारा उपलब्ध कराए गए एप्रिन पहनने का निर्देश दिया गया है। नगर निगम के इस आदेश के बाद मोराबादी के आसपास के सभी दुकानदारों एप्रिन पहनकर ही काम कर रहे हैं। निगम की ओर से जारी इस आदेश के बाद दुकानदार इन नियमों का पालन कर खुशी जाहिर कर रहे हैं। वहीं स्थानीय लोग भी निगम की इस पहल को बेहतर बता रहे हैं। कैसे होगा जनजातीय पर शोध, कई पद हैं खाली। Jharkhand का जनजातीय शोध संस्थान में निदेशक से लेकर शोधकर्ता तक के पद खाली हैं। ऐसे में आदिवासियों पर शोध कैसे संभव हो पाएगा? बता दें, जनजातियों की सभ्यता और संस्कृति को समाज तक पहुँचाने के लिए उन्नीस सौ तिरपन में बनी Jharkhand का एकमात्र शोध संस्थान टीआरआई दम तोड़ रहा है। Ranchi के मोराबादी स्थित इस संस्थान की हालात यह है कि निदेशक से लेकर शोधकर्ता तक के पद खाली हैं। जाहिर तौर पर अंठावन स्वीकृत पद में से मात्र उन्नीस कार्यबल के जरिए काम कर रहे हैं। इस संस्थान में कैसे कामकाज हो रहे होंगे, इसका अंदाजा लगाया जा सकता है।
दिवाली और छठ पर आना हुआ आसान, एक को चलेगी स्पेशल ट्रेन। दक्षिण पूर्व रेलवे ने यात्रियों की मांग पर चक्रधरपुर रेल मंडल के राउरकेला व झारसुगुड़ा होते हुए हटिया पुणे हटिया त्यौहार स्पेशल ट्रेन एक नवंबर से लेकर एक दिसंबर तक चलाने का फैसला लिया है। रेलवे से मिली जानकारी के अनुसार ट्रेन नंबर जीरो दो आठ चार छः हटिया पुणे त्यौहार स्पेशल ट्रेन एक से उनतीस नवंबर तक हटिया स्टेशन से सप्ताह के प्रत्येक बुधवार रात साढ़े नौ बजे खुलेगी और शुक्रवार की अहले सुबह दो बजकर पैंतालीस मिनट पर पुणे पहुंचेगी। उड़ीसा के नए राज्यपाल ने शपथ से पहले पुरी में किया दर्शन। मनोनीत राज्यपाल रघुवर दास सोमवार को उड़ीसा पहुंचे और एक दिन बाद होने वाले शपथ ग्रहण समारोह से पहले पुरी स्थित जगन्नाथ मंदिर में दर्शन किए। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री दास तड़के ट्रेन से पुरी पहुंचे। स्टेशन पर पुरी के जिलाधिकारी समर्थ वर्मा और पुलिस अधीक्षक कंवर विशाल सिंह ने उनका अभिनंदन किया। इसके बाद वह तटीय शहर स्थित राजभवन गए और बाद में मंदिर पहुंचे। गृह राज्य मंत्री टीके बेहरा ने मंदिर के मुख्य द्वार सिंह द्वार पर मनोनीत राज्यपाल रघुवर दास का स्वागत किया। पलामू के लोग भी देख पा रहे हॉकी का प्रसारण। पलामू के लोग भी अब Jharkhand की राजधानी Ranchi में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय हॉकी प्रतियोगिता के लाइव प्रसारण का आनंद घूमते फिरते उठा रहे हैं। प्रमंडलीय जनसंपर्क कार्यालय के द्वारा यह कदम उठाया गया। इस पहल से लोग एक तरफ जहां घर के बाहर घूमते फिरते मैच का आनंद ले रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ स्टेडियम जैसा लुत्फ भी उठा रहे हैं। Jharkhand में पिछले कई वर्षों से राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मैच होते रहे हैं। इसका सीधा प्रसारण आउटडोर में कराने की मांग पलामू के खेल प्रेमी काफ़ी समय से कर रहे थे। जनसंपर्क कार्यालय द्वारा उठाए गए कदम में खेल प्रेमियों की यह मांग पूरी हुई है। सोमवार शाम चार बजे से लाइव प्रसारण की शुरुआत की गई है। सीआरपीएफ का Jharkhand सरकार पर ग्यारह हजार तीन सौ अड़तालीस करोड़ बकाया। Jharkhand में नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान में राज्य पुलिस के साथ साथ सीआरपीएफ भी लगी हुई है। वर्तमान में सीआरपीएफ का Jharkhand सरकार पर ग्यारह हजार तीन सौ अड़तालीस करोड़ रुपए बकाया है। इससे पहले पिछले साल राज्य सरकार ने सीआरपीएफ को बकाया मद में सत्रह सौ करोड़ रुपए का भुगतान भी किया था। राज्य सरकार के गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने राज्य के पुलिस महानिदेशक को इस संबंध में पत्र लिखकर केंद्रीय बलों की तैनाती, अब तक किए गए भुगतान और बकाया आदि का पूरा ब्यौरा मांगा है, ताकि बकाया राशि के भुगतान पर निर्णय लिया जा सके। दाल वितरण के लिए बाजार से दाल नहीं खरीद सकी सरकार। Jharkhand सरकार ने राज्य के पैंसठ लाख परिवारों को एक रुपए की दर पर हर महीना एक किलो दाल वितरण की योजना विधानसभा में घोषित की थी। मार्च 2023 में विधानसभा से पास नए साल के बजट में इसे बाकायदा शामिल भी किया गया। वित्तीय वर्ष 2023-24 में 555 करोड़ रुपए का प्रावधान भी किया गया। कायदे से दाल वितरण की योजना अब तक शुरू हो जानी चाहिए थी, दाल की बाट जो होते लाभुकों के सामने नवंबर का महीना भी पहुंच गया, लेकिन अभी तक दाल का वितरण शुरू नहीं हो पाया। खाद्य एवं आपूर्ति विभाग ने खुले बाजार से तीन बार दाल खरीदने के लिए टेंडर निकाला था, लेकिन दाल की कीमत सरकारी मानदंड से ज़्यादा होने के कारण दाल नहीं खरीदी जा सकी। अंततः सरकार ने नाफेड से दाल खरीदने का फैसला लिया है। ऑन स्पॉट जाति प्रमाण पत्र देने की तैयारी। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तीसरे चरण की शुरुआत 16 नवंबर से होगी। कार्यक्रम 29 दिसंबर तक चलेगा। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने कार्यक्रम की रूपरेखा तय करने के लिए सभी अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव और सचिवों के साथ सोमवार को अपने कार्यालय में चर्चा की। साथ ही 15 नवंबर को राज्य स्थापना दिवस के दौरान आयोजित होने वाले कार्यक्रमों और योजनाओं के उद्घाटन, शिलान्यास से संबंधित विषयों पर भी विमर्श किया। अगली कड़ी में जिला उपायुक्त के साथ मुख्य सचिव बैठक करेंगे। सूत्रों के अनुसार सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम के दौरान अलग से शिविर लगाकर ऑन द स्पॉट जाति प्रमाण पत्र आदि दिया जा सकता है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.